आप यकीन नहीं करोगे कि इनका चैनल जो है वो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की वजह से सस्पेंड हो गया। और अगर आपका भी चैनल इसी तरह से सस्पेंड हो गया है तो ये मोस्ट ईजीएस्ट वे है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ अपना चैनल दोबारा रिकवर करने की, और ये आपको और कहीं से भी नहीं मिलने वाली है। ये इनका चैनल है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ना तो हमारे पास फिक्स इन AdSense का ऑप्शन है और ना ही यहाँ पर चेंज एसोसिएशन का ऑप्शन है, यानी कि ये टोटली suspended हो चुका हुआ है चैनल और अब इसका कुछ नहीं हो सकता। लेकिन मैं आपको ये तरीका बताने जा रही हूँ, यहाँ पर मैं इसका फॉर्म फिल कर रही हूँ, सस्पेंशन का फॉर्म। अगर आपको ये फॉर्म जो है इजीली नहीं मिलता है तो आप जस्ट मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर जाओ, वहाँ पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा। उस लिंक को आप कॉपी पेस्ट कर दीजिएगा और जैसे ही आप कॉपी पेस्ट करोगे ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। लेकिन याद रहे, कॉपी पेस्ट आपने अपने चैनल वाले जीमेल के ऊपर या ब्राउज़र के ऊपर ही करना है। और मुझे ये वाला जो फॉर्म है ना, ये मुझे YouTube वालों ने प्रोवाइड किया था। सबसे पहले हम आ जाते हैं इसके नाम के ऊपर। तो नाम आपने अपना आईडी कार्ड वाला जो कि AdSense के अंदर ऐड है वो लिखना है, ना तो चैनल का और ना ही कोई और नाम लिखना है। सिंपली आपने अपना ही आईडी कार्ड वाला लिखना है। एंड नेक्स्ट आपने अपना पब्लिशर आईडी लिखनी है, वो आपको AdSense के अंदर अकाउंट्स के अंदर जब आप जाओगे, ठीक है, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर आपको फिर भी नहीं पता लगेगा तो आई बटन के अंदर जाना, वहाँ पर मेरी एक वीडियो है, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि यहाँ से पब्लिशर जो आईडी है वो मिल जाती है। देन आपने यहाँ पर जो जीमेल है वो आपने इसके अंदर डालना है। और याद रहे कि आप उसी ब्राउज़र के ऊपर हो जो कि आपके चैनल का ब्राउज़र है, और वही आप इधर डालो जीमेल अपना जो आपके चैनल के अंदर या AdSense के अंदर है, वरना यहाँ पर आपको एरर नज़र आ जाएगा। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए मेरे से कांटेक्ट करना सुपर इजी है। मेरे INSTAGRAM की आईडी जो है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में भी है और यहाँ पर भी आपको नज़र आ रहा है। इसके अलावा आप जैसे चाहे जब चाहे मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हो, आपको उस चीज़ का फ़ौरन आंसर मिलेगा। अच्छा, अब नीचे आना है और यहाँ पर आकर आपने अपने चैनल का जो लिंक है ना उसको ऐड कर देना है। देन आपने सेम नीचे वाले बॉक्स में भी अपने चैनल का लिंक आपने जो है वो ऐड कर देना है। और याद रहे ये सिर्फ और सिर्फ YouTube channel के लिए, ये आपके ऐप्स एंड मोबाइल के सस्पेंड होने के लिए नहीं है। अच्छा, देन वो हमसे पूछ रहे हैं कि क्या आपने कभी भी ट्रैफिक कहीं और से ख़रीदी है, यानी कि किसी इंसान के पास या किसी यूट्यूबर के पास जाके आपने ये बोला है कि आ, मुझे आप सब्सक्राइबर्स दे दें तो मैं आपको पे करूँगा, या मैं आप मुझे जो है वॉच टाइम दे दें तो मैं आपको पे करूँगा। तो यहाँ पर मैंने नो क्लिक किया है और ऐसा ही है, आपको ख़रीदनी भी नहीं चाहिए। देन वो आपसे पूछ रहे हैं कि आपको क्या लगता है कि यूज़र्स जो हैं आपके वीडियो तक, आपके चैनल तक किस तरह से पहुँचते हैं। तो यहाँ पर मैंने उनको लिखा है कि जो Google की सर्च इंजीन्स होती हैं या कोई कुछ लिखता है सर्च करने के लिए तो मेरा चैनल आता है, या फिर YouTube के जो पेजेस होते हैं जो हमें नज़र आते हैं सर्च में वो वाले, या फिर YouTube की सर्च इंजीन्स जो कि लोग जो है सर्च बार में सर्च करते हैं, या Facebook या TWITTER, इस तरह से जो मेरा चैनल है उसके ऊपर व्यूवर्स आते हैं। अच्छा, अभी इतनी इतनी लंबी लाइनें आप पहले इधर से देखोगे फिर उधर से लिखोगे, तो आपकी आसानी के लिए जो जितनी भी लाइंस मैं लिख रही हूँ ना, ये सारी की सारी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिख दूँगी। आप अपने कंप्यूटर या पीसी से इसको थोड़ी थोड़ी लाइंस को जो है वो कॉपी करते जाइएगा और इन बॉक्सेस के अंदर पेस्ट करते जाइएगा। देन वो आपसे पूछ रहे हैं कि क्या कभी आपने यूट्यूब की पॉलिसीज़ को या एड पॉलिसीज़ को वॉयलेट तो नहीं किया। इनके कहने का मतलब ये है कि आपने कभी गंदा कंटेंट तो नहीं डाला है अपने चैनल के ऊपर जो कि यूट्यूब के ख़िलाफ़ है, या फिर आपने धड़ाधड़ एड्स अपने ही मोबाइल से या अपने ही वाईफाई से अपने ही घर से तो नहीं चलाई हैं, या किसी को पैसे दे के तो नहीं चलवाई हैं। तो यहाँ पर मैंने उनको लिखा है कि नहीं, कभी भी हम लोगों ने ये चीज़ नहीं की कि कभी यूट्यूब की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ गए हों या AdSense की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ गए हों, या कभी भी कोई एड्स जो है वो गलत तरीके से नहीं चलाई हैं। देन वो पूछ रहे हैं कि आपको क्या लगता है कि क्या ऐसा रीज़न बना कि आपका जो चैनल है वो सस्पेंड हो गया। तो यहाँ पर मैंने उनको पूरी स्टोरी लिखी है। यहाँ पर जो है आप कॉपी पेस्ट नहीं करिएगा, ये आपका अपना एक जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू है कि क्यों आपका चैनल जो है वो सस्पेंड हुआ है। इनका चैनल सस्पेंड होने की एक पूरी स्टोरी थी। इन्होंने अपना AdSense जो है वो बिला वजह चेंज कर लिया था, जो कि नहीं करना चाहिए। देन इन्होंने अपने एक फ्रेंड को अपना चैनल दिया ठीक करने के लिए, जिसने एक और अलग ही AdSense अटैच कर दिया। देन इन्होंने मुझे रीच आउट किया और फिर मैंने जो है वाई टी टीम से बात की और इनका जो फर्स्ट AdSense था उसी को ही इनके चैनल के साथ कनेक्ट करवाया। और देन जो है इनका चैनल एक दफ़ा कनेक्ट होने के बाद जो है आ, वो वो रिलेटेड हो गया हुआ था कि शायद मैं भी किसी हैकर वगैरह ने तो नहीं ये सब चीज़ें कर दी। तो मैं भी मुझे लगा कि इस वजह से ये जो चैनल है suspend हुआ है। तो मैंने वही जो रीज़न है वो सारा कुछ यहाँ पर लिख दिया। और हाँ, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूँ कि जो जो चीज़ें आप लिखेंगे ना उनको एक दफ़ा रीचेक ज़रूर कर लीजिएगा कि आपने ठीक भी लिखा है या नहीं। अभी आप पूछ रहे हैं कि इन फ्यूचर आप क्या ऐसे तब्दीलियाँ अपने चैनल के अंदर लेके आएंगे जिसकी वजह से आपका चैनल इन फ्यूचर वो रिलेटेड नहीं होगा। मैंने फिर उनको बोला कि मैं नेक्स्ट जो है वाई टी पॉलिसीज़ को अच्छे से रीड करूँगी और कोशिश करूँगी कि कोई भी मिस्टेक नेक्स्ट मेरे से ना हो। नेक्स्ट वो आपसे मांग रहे हैं कि अगर आपने आ, कोई जो है आ, किसी से ख़रीदा है वॉच टाइम, या आपको लगता है कि किसी ने आपका चैनल सस्पेंड करवाया है, तो वो ऐसी क्या रीज़न है या क्या ऐप है या क्या ऐसी चीज़ है कि जिसकी वजह से आपको लग रहा है कि आपका किसी और की वजह से चैनल जो है वो आपका सस्पेंड हो गया है। तो मैंने यहाँ पर इन, इनको लिखा कि मुझे ऐसा किसी के ऊपर कोई शक नहीं है कि किसी ऐप की वजह से, किसी इंसान की वजह से मेरा जो चैनल है वो सस्पेंड हुआ है। नीचे जो बॉक्स है उसके ऊपर टिक कर दीजिएगा और टिक करने के बाद इस फॉर्म को जो है वो आप सबमिट करेंगे। देख लीजिएगा, अगर कोई एरर आता है तो आप हमेशा मेरे से कनेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।
या एक काम करिएगा कि यहाँ पर जीमेल जो है अगर आपने AdSense का डाला है तो अपना दूसरा जो है चैनल का डाल के देख लें, चैनल का डाला है तो AdSense का डाल के देख लें। जीमेल चेंज करेंगे तो भी अगर एरर आएगा तो वो हट जाएगा। यहाँ पर जो है फॉर्म मैंने कम्प्लीटली सबमिट कर दिया था। अच्छा, अब यहाँ पर इनका फॉर्म फिल करने के बाद इनको यहाँ पर ऑप्शन मिल गया था ऐड पेमेंट मेथड का। तो फ़ौरन से पहले मैंने इनका जो बैंक अकाउंट है उसको लिंक कर दिया है। जब भी आपके AdSense के अंदर एरर आए तो आप सबसे पहले ये चीज़ देखो, आपका बैंक अकाउंट कनेक्ट होना चाहिए, आपका टैक्स इन्फॉर्मेशन वगैरह सब कुछ प्रॉपरली फिल होनी चाहिए, ताकि यूट्यूब जो है उसका कोई आपके ऊपर ये चीज़ ना बने कि भाई आपने ये ये चीज़ फॉलो नहीं की हुई, ये ये चीज़ फिल नहीं की हुई आपने, तो इसलिए जो है हम आपका चैनल उसको सस्पेंड कर रहे हैं या उसके अंदर एरर दिखा रहे हैं। अब फॉर्म फिल करने के कुछ दिन बाद तक भी हमें ये एरर्स जो है वो नज़र आते रहे, जिनमें से मोनेटाइजेशन पेज इस तरह से नज़र आ रहा था और AdSense के अंदर भी हमें यहाँ पर वेरीफाई बटन की जगह कनेक्ट कॉन्टैक्ट बटन जो है वो नज़र आ रहा था। देन उसके बाद जो है यहाँ पर यूट्यूब का हमें ये मैसेज तो आया कि अनफॉर्चुनेटली जो आपने फॉर्म फिल किया है वो गलत था, लेकिन मेरी यूट्यूब वालों से दोबारा बात हुई कि भी हमने फॉर्म वगैरह जो है वो सारा ठीक फिल किया है, आप हमारा चैनल काइंडली ठीक करके दो और अगर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट चाहिए तो हम आपको ऑन द स्पॉट प्रोवाइड करेंगे। तो अगले ही दिन जैसे ही ये आ, जो जीमेल आया था यूट्यूब वालों का, ये आया था सुबह के टाइम पे कि आपने मे बी गलत फॉर्म फिल कर दिया, और रात के टाइम पे हम लोगों को वो चैनल जो है उन्होंने ठीक भी करके दे दिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि अब उनके डॉलर वगैरह शो होने शुरू हो गए थे। वेरीफाई योर आइडेंटिटी के अंदर कोई भी उनको एरर नहीं आ रहा था। तो रात के टाइम जो है तकरीबन 10 बजे के करीब मोनेटाइजेशन पेज भी ठीक हो गया था और इनका जो मोनेटाइजेशन पेज था वो कुछ इस तरह से शो हो रहा था। अब यहाँ पर जो रेड रेड कुछ नज़र आ रहा है इसको लेके परेशान नहीं होएगा। ये मेंबरशिप का एक बटन है जिसके बारे में मैं नेक्स्ट जो है वो डिटेल से वीडियो बनाऊंगी। तो ये उस वक्त पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं था, इसलिए ये रेड कलर का जो लाइन है ना ये शो हो रहा था। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़रूर शेयर करिएगा। कोई भी इंसान जिसको ये सस्पेंशन का इशू आ रहा हो या जो परेशान हो तो आप उसको लाजमी ये वीडियो शेयर करिएगा, उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करिए, और अगर आप पुराने हैं तो उसको सब्सक्राइब भी करिए, और मेरे INSTAGRAM पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और इस तरह की कोई भी आपको परेशानी हो, कोई भी, तो आप जस्ट इन सेकंड्स मेरे से राब्ता कर सकते हैं और आपको इंशाल्लाह आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।